तो नमस्कार स्टूडेंट, आज की तो बड़ी खबर यही है कि मोदी का अमेरिका दौरा शुरू होने वाला है। तो मोदी जी वही अभी अमेरिका जाने वाले हैं और बहुत सारी चीज़ें होगी इस अमेरिका के दौरे में। 21 से 25 तक का ये दौरा है। पहले 21 से 23 तक अमेरिका जाएंगे, यूएसए जाएंगे और उसके बाद जो है जाएंगे इजिप्ट। तो क्या मोदी डील करने वाले हैं, क्या इंपॉर्टेंट बड़ी बड़ी डील होने वाली है, चाइना को किस तरीके से सदमा लगेगा इस डील से और क्या बड़ी बातें डील के अंदर होंगी, ये सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे। किस तरीके से मोदी का टूर रहेगा तो देखते हैं। देखो, सबसे पहले तो 21 जून को मोदी रवाना हो गए और 21 जून को आप जानते हैं कि बहुत बड़ा दिन होता है भारत के लिए। 21 जून को क्या होता है, इंटरनेशनल योगा डे होता है। तो मोदी जी और योगा ना करें, मोदी जी तो अमेरिका जा रहे हैं, योगा कैसे करेंगे, तो योगा करेंगे भाई। ये 21 जून को सीधा पहुंचेंगे न्यूयॉर्क के अंदर। तो 21 जून को मोदी जाएंगे न्यूयॉर्क में और न्यूयॉर्क में मोदी 21 जून को न्यूयॉर्क में जाएंगे। न्यूयॉर्क जो है यूएसए की राजधानी नहीं है, न्यूयॉर्क यूएसए की राजधानी नहीं है, ठीक है। यूएसए की राजधानी वॉशिंगटन डीसी है। तो भैया न्यूयॉर्क में क्या करेंगे, न्यूयॉर्क में यूनाइटेड नेशन का हेडक्वार्टर है। यूनाइटेड नेशन यानी संयुक्त राष्ट्र के हेडक्वार्टर से ही योगा करेंगे मोदी, ठीक है। तो कपाल भारती वगैरह सब कुछ अब कहां से होगा, इंटरनेशनल योगा डे मनाया जाएगा न्यूयॉर्क से। तो 21 जून को न्यूयॉर्क से पूरी दुनिया को संबोधित करेंगे इंटरनेशनल योगा डे पे। और उसके बाद जो है अगले दिन मोदी पहुंचेंगे वॉशिंगटन डीसी, जो यूएसए की राजधानी है। और वॉशिंगटन डीसी में व्हाइट हाउस है, यूएसए की राजधानी है, व्हाइट हाउस है जहां पे यूएस के प्रेसिडेंट रहते हैं जो बाइडन। तो जो बाइडन से मिलेंगे व्हाइट हाउस में जाके, जो बाइडन के साथ में कई सारी जो है बैठकें होंगी। और उसके बाद जो है ये संबोधित करेंगे यूएसए की कांग्रेस को, यूएस यूएस कांग्रेस को संबोधित करेंगे। जैसे हमारे यहाँ पे पार्लियामेंट होती है, ठीक है, संसद होता है, तो वहां पे यूएस कांग्रेस है, यूएस कांग्रेस के दोनों सदनों को संबोधित करेंगे। और फिर हमारे मोदी जी जो है चल पड़ेंगे यूएसए को छोड़ के, और इजिप्ट में जो है मोदी जी चल पड़ेंगे अपने पुराने दोस्त 26 जनवरी वाले जो दोस्त से मिलेंगे, जिनका नाम है president Abdel Fattah al Sisi. Egypt के प्रेसिडेंट, इजिप्ट के जो है, इजिप्ट के प्रेसिडेंट से मिलेंगे, जो इनके फ्रेंड हैं, 26 जनवरी की परेड में जो आए थे, तो उनसे मुलाकात करेंगे। तो अमेरिका का और इजिप्ट का दौरा प्रधानमंत्री मोदी जी का रहने वाला है और ये दौरे में बहुत बड़ी बड़ी डील्स होने वाली हैं। आने वाले एग्जाम में ये डील काफी इंपॉर्टेंट है। और अगर आप एक इंफॉर्मेटिव व्यक्ति हैं जो इंफॉर्मेशन जो है अच्छी इंफॉर्मेशन जानना चाहते हैं, तो ये वीडियो आप एंड तक जरूर देखें। और इसी तरह की अच्छी क्वालिटी कंटेंट वाली वीडियो अगर आप लगातार जो है पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं भाई क्या क्या बड़ी डील होने वाली है, क्यों चाइना की जो है नींद उड़ गई है, वो सारी डील्स के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे जो बड़ी और सबसे जो है जो चीन जिससे डरा हुआ है वो डील है एक ड्रोन है भैया और इस ड्रोन का नाम है 31 MQ9 Reaper, 31 MK9 Reaper. 31 actually जो है ये क्या है, ये ड्रोन्स हैं, 31 ड्रोन जो है ये मंगवाए जाएंगे, ठीक है। उस ड्रोन का नाम है MQ9 Reaper, ठीक है। 31 ड्रोन्स की संख्या है जो मंगाई जाएगी। MQ9 Reaper इस ड्रोन का नाम है, ठीक है। ड्रोन को अनवांटेड एरियल व्हीकल बोलते हैं, तो UAV इसके सामने लिखा हुआ है। तो भैया ऐसा कैसा ड्रोन है ये, और आप यकीन नहीं मानोगे कि ये ड्रोन की कीमत जो है, एक एक ड्रोन की कीमत 500 करोड़ रुपए की है। 500 करोड़ रुपए का एक ड्रोन। टोटल जो यूएसए के साथ डील हो सकती है तीन अरब डॉलर, थ्री बिलियन डॉलर की जो है ये डील यूएसए के साथ होने वाली। इकतीस ड्रोन भारत खरीदेगा यूएसए से। ऐसा कैसा ड्रोन है भाई जो तीन अरब डॉलर में इकतीस ड्रोन आएंगे, ठीक है, ये हम देखते हैं। तो 31 आर्म्ड MQ9 Reaper जो है, रीपर अनवांटेड एरियल व्हीकल, यानी ये इकतीस ड्रोन जो है खरीदे जाएंगे। और फिलहाल डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल, देखो कोई भी जो है भारत के अंदर डिफेंस का सौदा होता है तो सबसे पहले डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल जो है उस सौदे को मंजूरी देती है, उसके बाद उस सौदे की मंजूरी कैबिनेट से ली जाती है। तो डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल से मंजूरी ले ली है, कैबिनेट से मंजूरी मिलना बाकी था और हो सकता है कि अभी तक कैबिनेट से भी मंजूरी मिल गई हो, ठीक है। जब ये न्यूज आई जब तक बाकी था कैबिनेट से मंजूरी लेना। और आप यकीन नहीं करोगे तीन बिलियन डॉलर, तीन बिलियन डॉलर की ये डील है और इकतीस जो ड्रोन है उसमें से करीब करीब 15 ड्रोन जो है वो नेवी के पास जाएंगे और बाकी जो ड्रोन है एयरफोर्स और जो है हमारी आर्मी को जो है वो सौंपे जाएंगे। अब चीन को भी, चीन को क्या खतरा है इस ड्रोन से? भारत जो है हो सकता है इन ड्रोन को लद्दाख वाले एरिया में, चीन के साथ जो बाउंड्री वाले एरिया में उनमें लगा सके। और यकीन मानिए ड्रोन इतना बेहतरीन जो मिलिट्री ड्रोन है वो आज तक पूरी दुनिया में नहीं है, ठीक है। ये ऐसे ऐसे ये ऐसा ड्रोन है जिससे यूएस ने कई सारे आतंकवादियों को मारा है। ये ड्रोन जो है वो मिसाइल अटैक भी कर सकता है, 35 घंटे तक हवा में रह सकता है, ठीक है। ये ड्रोन धरती से पचास हजार फीट की ऊंचाई पर भी रह सकता है। ऐसा अद्भुत जो है मिलिट्री ड्रोन ये है। किस तरह का ड्रोन है ये हम डिस्कस करेंगे। देखो क्यों खास है अमेरिकी drone MQ nine Reaper. अमेरिकी drone M K M Q nine Reaper में भैया ऐसी क्या खासियत है कि जो सबसे डिफरेंट है? तो सबसे पहली बात जो इसको डिफरेंट बनाती है वो है कि भाई इसकी कीमत और इसमें जो फंक्शन है। एक कंपनी है जनरल एटॉमिक्स, जनरल एटॉमिक्स नाम की कंपनी, यूएस की कंपनी ने इसको बनाया है, ठीक है। इसके अलावा मानव रहित विमान है ये और 5000 फीट की ऊंचाई पर जो है ये उड़ान भर सकता है, 35 घंटे से अधिक समय तक जो है ये रह सकता है। हवा से जमीन पर मार करने वाली मिसाइल जैसे हथियारों से ये लैस होगा। 1900 किलोमीटर तक कहीं भी अपने लक्ष्य का सटीक निशाना लगा सकता है, ठीक है। इसी ड्रोन की मदद से अमेरिका ने काबुल में छिपे अलकायदा आतंकी अयमान अल जवाहिरी को जो है ढेर किया था।
रूस पर अभी आपने 24 मई की एक न्यूज आई थी कि रूस का को जो है, रूस का ब्लैक सी के अंदर, काले सागर के अंदर अमेरिका इस ड्रोन का इस्तेमाल कर रहा था रूस पर निगरानी रखने के लिए, ठीक है। यूक्रेन और रूस रशिया की लड़ाई चल रही है तो ब्लैक सी काफी न्यूज में है। तो ब्लैक सी में यूएसए ने इस ड्रोन को लगा रखा था रूस रूस पर नजर रखने के लिए, और रूस ने एक बेहतरीन अपने हवाई जहाज को भेजा, सुकोई को, सुकोई को भेजा और सुकोई को के जरिए इस ड्रोन को मरवाया। तो इस ड्रोन की खासियत आप देख सकते हैं कितना महत्वपूर्ण ड्रोन होगा, और ये भारत में आएगा तो भारत की जो डिफेंस है और भारत की ताकत है वो कितनी बढ़ जाएगी। तो इसीलिए चीन जो है बड़ा सदमे में है, और तीन बिलियन डॉलर की छोटी मोटी डील नहीं, तीन बिलियन डॉलर की जो है ये डील होने वाली है यूएस के साथ में। अगला हम बात करते हैं, अगली जो बड़ा जो डील है मैक्रोन। मैक्रोन एक कंपनी है भाई, ठीक है, सेमीकंडक्टर्स ये कंपनी बनाती है, सेमीकंडक्टर चिप ये कंपनी बनाती है, ठीक है। तो जैसे आ, आपका फोन हो गया, टीवी हो गया, ए, कुछ भी इलेक्ट्रॉनिक्स आप इस्तेमाल करते हो उसमें सेमीकंडक्टर चिप्स होती हैं। भारत में अगर इमेजिन कीजिए कि सेमीकंडक्टर चिप्स जो है हमको आसानी से मिलने लगे, ठीक है, भारत में मैन्युफैक्चर हो तो हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स के दाम एकदम से घट जाएंगे, ठीक है। ये जो मैक्रोन नाम की कंपनी है चीन के अंदर जो है ये इसका बड़ा प्लांट था, और चीन के अंदर बहुत जो है ये सेमीकंडक्टर चिप्स जो है वो बनाती थी, अब भी बनाती है। तो क्या हुआ कि मैक्रोन जो है, जो यूएस की कंपनी है, यूएस की जो सेमीकंडक्टर चिप्स बनाने की कंपनी है, चीन में मैन्युफैक्चरिंग करती थी। तो चीन वालों ने इस कंपनी के और जो पे कई सारे प्रतिबंध लगा दिए। चीनी सरकार ने जो यूएस की कंपनी मैक्रोन, इस पे कई सारे प्रतिबंध लगा दिए, और ये कंपनी जो है एक से दो बिलियन डॉलर का अपना मैन्युफैक्चरिंग प्लांट भारत में लगा सकती है, ठीक है। तो ये बड़ी खबर है कि एक से दो बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट जो है चिपिंग प्लांट भारत में जो है American chipper company, chip maker company Micron technology ये लगा सकती है, लगा सकती है। अभी ऑफिशियल अनाउंसमेंट जो है वॉशिंगटन डीसी से होनी बाकी है, लेकिन ऐसा कहा जा रहा है कि ऐसा होगा और काफी बड़े चांस है। और जब मोदी जी पहुंचेंगे यूएसए के अंदर तो इसको अनाउंस किया जा सकता है, ऐसा जो है पूरी पूरे चांस है होने के। अब भाई क्या हुआ था, देखो क्या हुआ कि क्यों चीन ने मैक्रोन कंपनी पे रोक लगाई, ठीक है। ये जो कंपनी है माइक्रोन कंपनी पे क्यों रोक लगाई चीन ने, इसके पीछे कारण है, ठीक है। आपने कुछ समय पहले पढ़ा होगा कि जी सेवन की मीटिंग चल रही थी, ठीक है। जी सेवन में दुनिया की डेवलप्ड कंट्रीज जो हैं जी सेवन के अंदर शामिल है। तो जी सेवन की ग्रुप ऑफ सेवन की मीटिंग चल रही थी और ग्रुप ऑफ सेवन ने डिसाइड किया भैया कि चीन के प्रभुत्व को कम करो, चीन पूरी दुनिया के लिए खतरा है, तो चीन के प्रभुत्व को कम करो।
और डी रिस्किंग करो, ठीक है। जो जो हमारा जो है हम हमें कुछ भी बनाने के लिए जो जो इंपॉर्टेंट चीजें चीन से चाहिए उसको रिस्क कम करो, यानी चीन के साथ जो है, चीन के पास जो दुनिया की बेहतरीन टेक्नोलॉजी है वो चीन के पास ना जाए, उसको जाने से रोको, ऐसा जी सेवन के देशों ने मिलकर कहा। हिरोशिमा में जी सेवन की मीटिंग हुई थी जापान के अंदर। तो इस मीटिंग के बाद भाई चीन को गुस्सा आ गया, बोले कि हमारे खिलाफ तो भैया तुम षड्यंत्र कर रहे हो। तो चीन ने क्या किया, जो मैक्रोन, माइक्रोन कंपनी है यूएसए की चिप मेकिंग कंपनी है, उस पर कई सारे प्रतिबंध लगा दिए। और उसके बाद जो है अभी माइक्रोन ने डिसाइड किया कि भैया कोई बात नहीं, ठीक है, चीन ना सही तो भारत के अंदर मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाएंगे। और हो सकता है कि ये जो है डील फाइनल हो जाए जब नरेंद्र मोदी हमारे प्रधानमंत्री पहुंचे चीन के अंदर, ठीक है। और ये सब आप जो है देख सकते हैं, इसकी मैं पीडीएफ आप, आपकी अपलोड कर दूंगा। आप Vikram sir UPSC PCS के नाम से मेरा टेलीग्राम चैनल है, उसमें जाके आप कंप्लीट पीडीएफ जो है डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद हम आगे देखते हैं Modi Biden to talk on the Ukraine war Indo Pacific situation, ठीक है। इंडो पैसिफिक सिचुएशन जो है पे बातचीत होगी यूएस और जो यूक्रेन और रूस के बीच में युद्ध चल रहा है, इसके बीच इस मुद्दे पर भी जो है बातचीत होगी, किस तरीके से इंटरनेशनल जो है इंटरनेशनल ऑर्डर को ये युद्ध जो है खराब कर रहा है, ये सारी सिचुएशन पे जो है बात होने वाली है पीएम मोदी की विजिट के दौरान, पीएम मोदी की विजिट के दौरान। इसके अलावा जो है यूएस के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के बारे में आपने देखा ही होगा, ये यूएस के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, इनका नाम है एंटोनियो ब्लिंकन, ठीक है। एंटोनियो ब्लिंकन जो है भारत के दौरे पे आए हुए थे और भारत से रिलेटेड कई सारी इंपॉर्टेंट बातें कही, ठीक है। आने वाले मेंस के एग्जाम में और आने वाले कई सारे एग्जाम्स में जब आपको यूएस और इंडिया के रिलेशनशिप के बारे में पूछेगा तो ये जो टर्म्स हैं उनका आप इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। कई सारे बातें कहीं एंटोनियो ब्लिंकन ने भारत के अंदर आए थे, ठीक है, मोदी के विजिट से पहले ही आए हैं ये, मोदी विजिट करेंगे इक्कीस जून को, अब ये कुछ दिन पहले, चार पांच दिन पहले ही आए थे और इन्होंने कई सारी बातें कही भारत और यूएस के रिलेशन के बीच में। क्या क्या बातें की इन्होंने कहा कि भाई भारत और यूएस के बीच में जो ट्रेड है, भारत और यूएस के बीच में जो ट्रेड है वो 191 बिलियन डॉलर तक पहुंच गया है, ठीक है, यानी एक सौ इक्यानवे अरब डॉलर का ट्रेड भारत और यूएस के बीच में होता है। और ये जो है भारत के लिए यूएस सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर आज के दिन बन गया है, यानी भारत का जो सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है जिसके साथ सबसे बड़ी वैल्यू का ट्रेड होता है वो यूएस बन गया है। इसके अलावा इन्होंने कहा कि चौवन बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट जो है यूएस ने भारत में कर रखी है, जो टेलीकम्युनिकेशन से लेके और टेलीकम्युनिकेशन से लेके जो है मैन्युफैक्चरिंग तक इंडस्ट्री जो है स्थापित कर रखी है, जबकि भारत की जो इन्वेस्टमेंट यूएस में है वो 40 बिलियन डॉलर है, जो फार्मास्यूटिकल से लेके और बाकी जो है जगहों पे है। और इसके अलावा एंटनी ब्लिंकन्स ने जो है एक बात और कही कि इन्होंने कहा कि भाई हम बड़ा शुक्रिया करते हैं भारत का कि जो भारत की एयर इंडिया है वो 200 बोइंग एयरक्राफ्ट जो है वो खरीदेगी यूएस से।
ठीक है। तो यूएस ने कहा कि जो तुम्हारी एयर इंडिया है भैया, इंडिया की जो एयर इंडिया है वो 200 बोइंग एयरक्राफ्ट खरीदेगी, और ये 200 बोइंग एयरक्राफ्ट जो आप खरीदोगे तो हमारे यहाँ पर जो है, हमारे यहाँ पर जो है बहुत सारी जॉब्स क्रिएट होंगी। तो यानी भारत जो है यूएस में जॉब्स क्रिएट कर रहा है। अगर इमेजिन कीजिए कि ये जो है पांच, ये जो तीन बिलियन डॉलर की जो डील है, ठीक है, जो ड्रोन्स खरीदने की डील है, ये अगर हो जाती है तो ये जब हम जब जो ड्रोन्स खरीदेंगे तो यूएस में जॉब्स क्रिएट होगी, यानी भारत भी यूएस में जॉब क्रिएट करता है, ऐसी बात नहीं है, ठीक है। इसके अलावा उन्होंने कहा, इसके अलावा जो प्रेसिडेंट बाइडन की स्टेटमेंट भी कही, जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है यूएस के, उन्होंने एक बड़ी अच्छी स्टेटमेंट कही प्रेसिडेंट बाइडन की, कहा कि इंडिया और यूएस के रिलेशनशिप कैसी है कि defining relationship of the twenty first century, defining relationship of the twenty first century, इक्कीसवीं सदी की डिफाइनिंग रिलेशनशिप है इंडिया और यूएस की, ठीक है। यानी यूएस वर्ल्ड की सबसे पुरानी डेमोक्रेसी और इंडिया विश्व की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी, ये जब दोनों एक साथ आते हैं तो पूरी दुनिया, चीन जैसे जो देश हैं वो केवल देखते रह जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा एक टर्म जो है, हो सकता है कि आने वाले पीसीएस एग्जाम में, UPSC एग्जाम में, सीएसई एग्जाम में एक टर्म जो काफी बार बार रिपीट हो रही है वो आने वाले एग्जाम में आपसे पूछ सकता है, ठीक है। वो टर्म क्या है? वो टर्म है आईसीईटी। आईसीईटी जो है ये है initiative on critical and emerging technology, initiative on critical and emerging technology. भाई आईसीईटी क्या है? जो भी बड़ी टेक्नोलॉजी ट्रांसफर हो, हो रहा है यूएस से टू इंडिया या दोनों देशों के बीच में, ठीक है, बड़ी बड़ी टेक्नोलॉजी आज के दिन आ गई है, जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, क्वांटम कंप्यूटिंग है, तो ऐसी ऐसी टेक्नोलॉजी, ड्रोन वाली टेक्नोलॉजी हो गई, तो ऐसी टेक्नोलॉजी जो इंडिया और यूएसए के बीच में ट्रांसफर होती है, तो ये जो संगठन है initiative on critical and emerging technology, इसका एक बड़ा योगदान है। तो आईसीईटी क्या है एक बार हम देख लेते हैं। What is US India initiative on critical and emerging technology, ठीक है। ये ये लॉन्च कब किया गया था? ये लॉन्च किया गया था, ये लॉन्च किया गया था यूएस प्रेसिडेंट और इंडियन प्राइम मिनिस्टर ने इसको लॉन्च किया था जब क्वाड समिट हुआ था मई 2022 के अंदर, ठीक है। इसके अलावा जो है, इसके अलावा इसका गोल क्या है? इसका गोल है to expand the India US strategic technology partnership and defence industrial cooperation. यानी सिंपल भाषा में कहें तो जो भी इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजी है, AI, quantum computing, 5G, 6G, biotech, space, semiconductor. The initiative would help forge link between the government, academia and industry in areas such as AI, quantum computing, 5G, biotech, space and semiconductor. ठीक है, यानी इन सभी टेक्नोलॉजी को आसानी से आदान प्रदान किया जा सके हर वर्ग के बीच में इंडिया और यूएसए में, इसलिए आईसीईटी बनाया गया है, ठीक है। तो ये हमने बात किया, बात किया तो ये सभी जो है मुद्दे इंडिया और यूएस के रिलेशनशिप में आपको देखने को मिलेंगे। आज I think 17, 18, 17 तारीख हुई है और 21 जून से मोदी की यात्रा शुरू होगी, अमेरिका यात्रा, और ये सभी मुद्दे आपको जो है नजर आने वाले हैं। और आज की सेशन में इतना ही करते हैं। और ये सेशन अगर आपको अच्छा लगा तो इस क्लास को जरूर स्टूडेंट लाइक करें, कमेंट करें। अगर आप कमेंट करते तो बड़ा हमारा हौसला बढ़ता है, ठीक है। और अगर आप शेयर करते हैं तो तो हम बहुत खुश हो जाते हैं, ठीक है। तो आज के सेशन में इतना ही। Thank you, take care, bye bye.